और Uttar Pradesh की Kushinagar लोकसभा सीट पर इस बार बीजेपी, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के बीच त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। दो हज़ार चौदह में इस सीट पर बीजेपी की जीत हासिल हुई थी। यहां की जमीनी हकीकत का जायजा लिया Rajya Sabha TV संवाददाता कृति मिश्रा ने।
गोरखपुर से करीब इक्यावन किलोमीटर दूर पूर्वी Uttar Pradesh का Kushinagar शहर। Kushinagar बौद्ध धर्म के प्रमुख आस्था केंद्रों में से अहम केंद्र है, क्योंकि यहाँ भगवान बुद्ध ने शरीर त्याग कर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था। Kushinagar संसदीय सीट दो हज़ार आठ में अस्तित्व में आई। दो हज़ार चौदह में इस सीट से बीजेपी के राजेश पांडे ने जीत दर्ज की थी। हालांकि इस बार बीजेपी ने राजेश पांडे का टिकट काटकर विजय दुबे पर भरोसा जताया है।
यहाँ तो दूर दराज दूसरे पर कोई दिखाई नहीं दे रहा कि बतावें कि कौन प्रतिद्वंदी है। जब प्रतिद्वंदी कोई रहे तो बताया जाए दूसरे पर कौन है, तीसरे पर कौन है। यहाँ कोई लड़ाई में कोई कोई है ही नहीं, सिवा एक ही है, माननीय नरेंद्र मोदी।
वहीं कांग्रेस ने पूर्व केंद्रीय मंत्री RPN Singh को इस सीट से मैदान में उतारा है। इससे पहले दो हज़ार नौ में RPN Singh ने इस सीट से जीत दर्ज की थी।
They have centralized the system. The factories have no control over it. The, there is a centraliz- central, centralization, so the people who have got cane standing in their fields are not getting the tickets, and the people who have dropped their uh, cane are getting tickets. And the smaller farmer is really uh, under pressure, and that is something that really needs to be done.
वहीं इस सीट से समाजवादी पार्टी ने नथुनी प्रसाद कुशवाहा को मैदान में उतारकर मुकाबले को त्रिकोणीय बना दिया है।
गठबंधन की सरकार है और इस बार ये गठबंधन की सरकार यहाँ बनने जा रही है समाजवादी पार्टी की, और इसमें नथुनी कुशवाहा बहुत भारी मतों से जीतने वाले हैं।
Kushinagar लोकसभा सीट पर सातवें और आखिरी चरण में उन्नीस मई को मतदान होना है।
एक तरफ बीजेपी के लिए है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करिश्मा, तो दूसरी ओर गठबंधन के लिए है जातीय गणित और कांग्रेस के लिए है प्रियंका गांधी की मेहनत। अब देखना होगा कि Kushinagar के इस त्रिकोणीय मुकाबले में आखिर कौन विजयी होता है। Kushinagar से कैमरा पर्सन जितेंद्र नेगी के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.